हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस प्रोग्राम में। दोस्तों, आज के प्रोग्राम में आपके लिए हम जानकारी लेकर आए हैं ई कोलाई के संबंध में। ई कोलाई दोस्तों एक बहुत ही गंभीर या कोई समस्या नहीं है, इसके कारण हम कोई अधिक समस्या में नहीं घिरने जा रहे हैं, लेकिन इसकी जानकारी दोस्तों आपके लिए इसलिए भी आवश्यक है कि इसके जानकारी नहीं रहने से आप अनेक समस्याओं से परेशान हो सकते हैं और, और गंभीर बीमारियों से ग्रसित हो सकते हैं। दोस्तों, साधारणतः ई कोलाई एक तरह का बैक्टीरिया है जो हमारे आसपास के वातावरण में हमेशा मौजूद रहती है। यह हमारे शरीर में पेट की आंतों में हमेशा मौजूद रहती है। हमारे जो आसपास पशु मौजूद रहते हैं उनकी आंतों में मौजूद रहती है। सब्जियों में इसकी ई कोलाई के लक्षण मौजूद होते हैं। लेकिन अगर इन सभी चीज़ों को अगर हम नज़रअंदाज करते हैं और इसके सही से जानकारी नहीं लेते हैं और बचाव को नहीं लेकर चलते हैं तो इसके कारण अनेक हमें बीमारियां झेलनी पड़ सकती है। दोस्तों, सामान्य तौर पर एक स्वस्थ मानव और पशुओं की आंतों में ई कोलाई के बैक्टीरिया मौजूद रहते हैं और विश्व में करीब 700 तरह के से अधिक के प्रजाति ई कोलाई के मौजूद हैं, लेकिन इसमें से अधिकतर हमारे लिए किसी भी तरह के नुकसानदायक नहीं है। ले, लेकिन इनमें से कुछ ऐसे बैक्टीरिया हैं जो कि अगर हमारी आंतों में अगर मजबूती से अगर, अगर अपना स्थान बना ले और कुछ और कुछ विशेष तरह के बैक्टीरिया अगर हमारे आंतों में प्रवेश कर जाती है तो इसके कारण हमारी आंतों में इन्फेक्शन की समस्या शुरू हो जाएगी और उसके कारण अनेक रोगों की शुरुआत हो जाएगी। जैसे दोस्तों, डायरिया का शुरुआती जो लक्षण है ये ई कोलाई के कारण हो सकता है और पेट में बहुत अधिक दर्द, आंतों में मरोड़ की शिकायत, दस्त के साथ खून का आना, पेशाब के साथ हल्का खून का मात्रा का आना या उल्टी जैसी बीमारियां ई कोलाई के संक्रमण के कारण हो सकती है। ई कोलाई का जो कुछ भी हमारे बैक्टीरिया का जो हमारे शरीर में प्रवेश हो सकता है वो दूषित पानी, भोजन के ज़रिए हो सकता है। कच्ची सब्जियां जो सही ढंग से नहीं पकी हो उसके कारण हमारे शरीर में ई कोलाई का प्रवेश हो सकता है। मीट अगर सही अगर हम खाते हो, नॉन वेज प्रोडक्ट खाते हो, अगर वो सही ढंग से ना पके हुए हों तो उसके कारण भी दोस्तों हमारे शरीर में ई कोलाई की समस्या होती है। लेकिन अगर ये ई कोलाई की समस्या हमें हमें अगर छोटे बच्चों और बुज़ुर्गों को झेलनी पड़े तो इसके कारण होने वाले खतरा उनके लिए बहुत अधिक बढ़ जाते हैं, जो कि हीमोलिटिक यूरेमिक सिंड्रोम के नाम से जाना जाता है और इसके कारण अचानक से किडनी काम करना बंद कर सकता है। दोस्तों, इसके लक्षण मुख्य रूप से क्या है कि डायरिया के अगर लक्षण हो तो दोस्तों ई कोलाई के कारण हो सकते हैं। एब्डोमिनल क्रैम्प यानी पेट में अगर मरोड़ की समस्या हो जो कि कम या अधिक उम्र के अनुसार हो सकती है, आपके ई कोलाई के लक्षण कितने मजबूत हैं उसके कारण बढ़ घट सकते हैं। गैस की समस्या, उल्टी की समस्या दोस्तों ई कोलाई के कारण हो सकती है।
और अगर दोस्तों अगर ई-कोलाई के लक्षण अगर आपके शरीर में है तो आप में ये साधारण रूप से आपके काम करने में किसी तरह का मन नहीं लगने वाला है। और अगर बराबर आपको बुखार बना रह रहा है और बुखार अधिक हो, कम हो, तो ये भी दोस्तों ई-कोलाई के लक्षण में आते हैं। दोस्तों अगर आपको ई-कोलाई के अगर संक्रमण के कारण दोस्तों मैंने अभी कुछ बताया है, लेकिन इसके अलावा दोस्तों कुछ ऐसे कारण हैं जिसको आपको अच्छी तरह से जान लेना चाहिए। ई-कोलाई के दोस्तों जैसे मैंने बताया अनेक तरह के प्रजातियाँ मौजूद है, लेकिन इसमें से कुछ ऐसी शक्तिशाली बैक्टीरिया होती है जो हमारे शरीर में अनेक तरह के टॉक्सिन पैदा करती है और, और ये टॉक्सिन के कारण हमारी छोटी आंत की अंदरूनी परतें प्रभावित हो सकती है, जिससे खूनी अतिसार यानी अगर हम पोटी करने जाते हैं तो उसके साथ खून के कुछ अंश आ सकते हैं। और ये तभी संभव है दोस्तों जब बाहर से बैक्टीरिया किसी तरह से हमारे पेट में चली जाए तो ये संक्रमण पैदा कर सकती है और ये बहुत ही घातक हो सकती है। और अगर हम बाहर से जो कुछ भी भोजन करते हैं या सब्जियाँ करते हैं, अगर सही ढंग से ना पकी हो, उसके कारण किसी तरह का अगर इन्फेक्शन हमारे पेट में चला जाए, अधपका मीट खाने से हो, स्विमिंग पूल में या फिर तालाब में किसी तरह का नहाने से हो, किसी नदी में नहाने से हो और उसका संक्रमित पानी के अगर हम एक घूंट भी पी लेते हैं तो दोस्तों इसके कारण हमें ई-कोलाई के संक्रमण की आशंका बहुत अधिक बढ़ जाती है। दोस्तों भोजन के रूप में अगर हम दूषित भोजन करते हैं, बासी भोजन करते हैं, अगर भोजन को सही ढंग से गर्म करके नहीं करते हैं तो दोस्तों इसके कारण ई-कोलाई के लक्षण हमारे शरीर में को झेलने पड़ सकते हैं। गाय का दूध जो कुछ भी हम पीते हैं तो गाय के दूध को अगर थन से निकालने के बाद अगर सही ढंग से गर्म करके नहीं पीते हैं और ठंडी होने के बावजूद भी बाद में उसे डायरेक्ट पी लेते हैं तो दोस्तों जब भी दूध को पिएँ उसे अच्छी तरह से गर्म करके पिएँ, इससे ई-कोलाई के जो बैक्टीरिया हो जाएंगे होते हैं वो नष्ट हो जाएंगे। अतः दोस्तों गाय के दूध के कारण भी आपको ई-कोलाई के, के प्रभाव झेलने पड़ सकते हैं। हम जो कुछ भी ताज़े फल या सब्जियां जो कुछ भी लाते हैं उसे अच्छी तरह से धोकर और उसे खाने की आदत डालें। तो दोस्तों और जो कुछ भी हम ताज़े फल सब्जियां हमारे किचन में मौजूद होती है भोजन बनाने के लिए, उसमें जो कुछ भी इन्फेक्शन के कारण हो, लेकिन दोस्तों हमें जो कुछ भी खाएं उसे अच्छी तरह से डिसइनफेक्ट करके खाएं। इंसानों और जानवरों के मल से भी जो कुछ भी हमारे आसपास के जो पानी के स्रोत हैं, नदी हुए, तालाब, झरना, जो कुछ भी भूजल स्रोत हुए, सिंचाई के जो कुछ भी साधन हुए, अगर वो भी किसी तरह से अगर प्रदूषित हो रही हो, जैसा कि दोस्तों जानवर के जानवरों के मल में, इंसान के मल में भी ई-कोलाई के बैक्टीरिया मौजूद होते हैं, अगर वो किसी तरह से इन पानी के साथ मिल मिल जाए, प्रवेश कर जाए, तो वो पानी प्रदूषित हो जाएगी और उस पानी का अगर हम सेवन करेंगे तो उसके कारण भी दोस्तों हमारे शरीर में ई-कोलाई के लक्षण आते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सावधान होने की ज़रूरत है। और ये दोस्तों उम्र, किसी भी उम्र के वर्ग के लोगों को ई-कोलाई हो सकती है। छोटे बच्चों और बुजुर्गों में ई-कोलाई से होने वाली बीमारी अगर होती है तो दोस्तों ये बहुत ही गंभीर समस्या हो सकती है। दोस्तों वैसे लोगों को भी इस ई-कोलाई अगर तुरंत हो सकते हैं जो अत्यधिक दवाओं का सेवन करते हैं और उनके अंगों में प्रतिरोधक क्षमताओं का विकास कम हो रहा हो और प्रतिरोधी रक्षा प्रणाली कमज़ोर हो रही हो। और दोस्तों कुछ खाने अगर हम कुछ ऐसे भोजन करते हैं जैसे अधपका मीट हुआ, कच्चा दूध हुआ, सेब हुआ या फल हुआ, फल जो कुछ भी हुए, सब्जियाँ हो या अगर वो संक्रमण संक्रमित हैं तो दोस्तों इसके कारण भी हमें ई कोलाई हो सकते हैं। दोस्तों अगर हमारे पेट में एसिड की मात्रा अगर कम हो रही हो, एसिड सही से नहीं बन रहा हो या एसिड नहीं बनने के कारण हमारे शारीरिक बीमारियाँ भी हो सकती है या कुछ ऐसी दवाइयाँ होती है जिसका हम अगर नियमित सेवन सेवन करते हैं और हमारे शरीर में एसिड का बनना अगर कम हो रहा हो तो दोस्तों इसकी इसके कारण भी ई कोलाई के जो हानिकारक बैक्टीरिया है वो हमारे आंतों में अपना स्थान बना लेते हैं और इसके कारण हम अनेक समस्याओं से घिरे रह सकते हैं। ई कोलाई तो दोस्तों इस स्थिति में अभी तक मैंने आपको बताया कि ई कोलाई किस कारण हो सकता है, ई कोलाई के लक्षण क्या हैं और किस से हम उसका अपने आप को बचाव कर सकते हैं। दोस्तों अभी हम विशेष रूप से आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आपको अगर ई कोलाई के इन्फेक्शन हो चुके हैं तो कैसे आप इसका बचाव कर सकते हैं। दोस्तों आप एक चीज़ जान लें, अभी तक कोई भी ऐसी दवाई या टीका का निर्माण नहीं हुआ है कि उसे ले लेने के बाद आपको भविष्य में किसी भी तरह के ई कोलाई की बीमारी नहीं होगी। तो दोस्तों इसके बचाव ही आप आपको ई कोलाई के किसी भी तरह के कुप्रभाव से आपको बचा सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले आप जो कुछ भी भोजन करते हो आप ये अच्छी तरह से आश्वस्त हो ले कि जो कुछ भी आप भोजन कर रहे हैं उस वो संक्रमित ना हो। चाहे वो आ, मीट को अगर आप पकाते हैं तो उसे अच्छी तरह से पका लें, पकने के बाद वो मीट कहीं से भी गुलाबी रंग में ना दिखे और वो अच्छी तरह से पकी हो। दोस्तों जो कुछ भी हम दूध पीते हैं वो अच्छी तरह से पाश्चरीकृत हो, जूस या जो कुछ भी हम लिक्विड प्रोडक्ट अगर बाहर से लेते हैं तो वो अच्छी तरह से इन्फेक्टेड नहीं हो, वो डिसइनफेक्ट हो। और जो कुछ भी हम दूध पीते हैं उसे अच्छी तरह से गर्म करके पिएँ। जो कुछ भी हम कच्ची सब्जियों को अगर अपने किचन में अगर प्रयोग करते हैं या खाते हैं तो देखिए उस पर ऊपर जो कुछ भी बैक्टीरिया की मात्रा हो सकती है उसे अच्छी तरह से धो लें और उसे गर्म करके पका कर खाएं। दोस्तों इसके अगर हम लोग ई कोलाई के अगर बचाव के तरीक़ों को अगर देखें तो इसके जो कुछ बैक्टीरिया हमारे शरीर में खाने पीने के अलावा तो हैं ही, और भी किसी माध्यम है जैसे कि हम जो कुछ भी साबुन का प्रयोग करते हैं, साबुन अच्छी तरह से साफ़ नहीं हो तो उसके कारण भी आपको बैक्टीरिया द्वारा अगर आप हाथ धोने जाते हैं तो उसके कारण भी गंदे साबुन के ज़रिए भी आपको बैक्टीरिया हाथ में आ सकते हैं। जो कुछ भी सब्ज़ी हम प्रयोग करते हैं भोजन बनाने के लिए, चौके का जो कुछ भी प्रयोग करते हैं रोटी बनाने के लिए, अगर वो सब भी में किसी भी तरह का अगर इन्फेक्शन अगर मौजूद हो तो उसके कारण वो इन्फेक्शन के बैक्टीरिया आपके शरीर में चले जाएंगे। तो होना ये चाहिए कि इन सभी पदार्थों को जो कुछ भी हो, गर्म साबुन साबुन हो, चाकू हो, सब्जी काटने का जो कुछ भी औजार हो, चौके हो जिस पर आप रोटी बनाते हैं उसे अच्छी तरह से गर्म पानी से अक्सर साफ़ कर लिया करें। जो कुछ भी मीट का हम प्रयोग कर रहे हैं, फल सब्जियों को प्रयोग कर रहे हैं, सभी को काटने के बाद टुकड़े टुकड़े करने के बाद अच्छी तरह से गर्म पानी से धो लें और तभी अच्छी तरह से पकाएं। खाना खाने के पहले, खाना खाने के बाद, टॉयलेट जाने के के बाद आपको अच्छी तरह से हाथों को साफ़ कर लें। बच्चों को डायपर बदलने के समय भी आपको हाथ धोना का स्थान बहुत ही आवश्यक है। और जो अगर आप किसी अगर पालतू जानवर को अगर अपने घर में रखे हैं तो उसे जब जब भी आप उसके संपर्क में जाएँ तो उसके बाद भी अपने हाथों को अच्छी तरह से धोने की आदत डालें। दोस्तों, इस विशेष रूप से आपको ई-कोलाई का बचाव उसी समय संभव है जब अपने आप को आप किसी भी तरह के इस तरह के इन्फेक्शन से अगर अपने आप को आप दूर रखें। इसमें विशेष रूप से दवाइयाँ काम तो करती ही है, लेकिन अच्छा होगा कि आप किसी भी तरह के इससे इन्फेक्शन से बचे रहें और अपने पानी पीने, जो कुछ भी आप पानी पीते हैं तो पानी को देखें कि पानी वो इन्फेक्टेड नहीं हो, पानी साफ़ हो, तो आपको ई-कोलाई के लक्षण पड़ जाए कम पड़ जाएंगे। और विशेष रूप में दोस्तों अगर ई-कोलाई के इन्फेक्शन अगर अगर आपको हो गए हैं तो डॉक्टर आपको जो कुछ भी दवा देते हैं उसमें इसके कारण आपके शरीर में जो कुछ भी टॉक्सिन तो बाहर दवा के कारण निकल ही जाते हैं, लेकिन आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता धीरे धीरे कम हो जाती है। और उस समय आप ई-कोलाई के लक्षण, ई-कोलाई की समस्या से उबर तो जाते हैं, लेकिन अगर अक्सर अगर ई-कोलाई अगर आपको हो रही है और आप अक्सर दवाई ले रहे हैं तो इसके कारण भी आपको है सो बाद में पुनः ई-कोलाई होने की संभावना बढ़ जाएगी। अच्छा, अतः दोस्तों जो कुछ भी आप इलाज करवाएं, इलाज से अच्छा दोस्तों बचाव के तरीकों को अपनाएं। आप इसके इन्फेक्शन आपको हो ना पाएँ इसके तरीकों को अच्छी तरह से ध्यान रखें, जैसा मैंने अभी बताया है। चलिए दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। अभी के प्रोग्राम में दोस्तों मैंने आपको बताया कि ई-कोलाई आपको कैसे हो सकते हैं, ई-कोलाई अगर होते हैं तो किस कारण से होते हैं और उस कैसे उसके लक्षण आपके आसपास मौजूद रहते हैं, लक्षण आपके शरीर में हो फिर भी आप उसका नज़रअंदाज करते हैं और कैसे उसको आप अपने आप से दूर रख सकते हैं ई-कोलाई के बैक्टीरिया, हानिकारक बैक्टीरिया को। आज के प्रोग्राम में दोस्तों मैंने बताया। दोस्तों हमारे इस प्रोग्राम को आ, कैसा लगा इस संबंध में अपने रिएक्शन अवश्य दें और हमारे इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब अवश्य करें, हमारे चैनल के बेल आइकन को अवश्य दबाएं ताकि जो कुछ भी आपके स्वास्थ्य संबंधित हम नेक्स्ट अपडेट्स देंगे उसकी जानकारी आपको स्वतः मिलती रहे और अपने प्रोग्राम में आपके सुझाव अनुकूल हम ऐसो अगला सुधार कर सकें। चलिए।